Hello students, welcome to your Botany Lecture, पेटा, टोदेए we will start Double Fertilization and its Significance. Double Fertilization की हुंदाया, अपने मेल गेमिटोफाइट दा डेवलोप्मेंट ते फीमेल गेमिटोफाइट दा डेवलोप्मेंट आलरडी अपने पिछले चैप्टरस पड़ चुके हैं. थोड़ा जे आ डाइग्राम में ब्रेन काट इंटरनेट तो लईया हैं, ते जस्ट टू रीकैप, सिरफ दस्टोफाइट की पॉलन ग्रेन जर्मिनेट कर दाया, फॉर्म कर दाया, पॉलन ट्यूब, ते पॉलन ट्यूब कैरीस कर दिया, दो मेल नूकलिया या मेल गेमिट, त स्टड़ी कर दे हैं, कि इना दा की काम हैं, डबल फर्टिलाजेशन दे बेच, ता बेटा, सिद्धी जड़ी पाशा दे वेच, वन मेल गेमिट, फ्यूज़ फ्यूज़ इन दा फीमेल गेमिटो फाइट या एंब्रियो साइग, ते जड़ा सेकंड मेल गेमिट या, ओ फ् यो जालन या फर्टिलाजेशन होंदा है, एस करकर ऐपा और एस प्रासेस नो डबल फर्टिलाजेशन करने हैं, होन के मैं डबल फर्टिलाजेशन होएगा, और ववूल या झनिया और व्यूल दे स्टिगमा थे बॉलनगरेंज जड़ाया हो आके स्टेक कर दे दे ते पॉ मेल नुकलिया ते एक ट्यूब नुकलियस प्राजंट हुंदा यह जड़ा डबल फर्टिलाजेशन प्रॉसेस है सब तो पहला एस जी न वास जीन ने डिसकावर किता सी लीलियेशियस प्लांट्स ते वेच लीलियम फ्रेटिलेरिया यह वेरी वेरी इंपोर्टेंट हुन स्ट्रां दा ओव्यूल हुन दाया थे पॉलन ग्रेन जदो स्टिग्मा दे सर्फिस ते आके स्टिक करदा जर्मिनेट करदा रैड कलर दी पॉलन ट्यूब बनाई हुए है अब बाकी अगर एंब्रियो सैक दा भी थोड़ा जापा स्ट्रक्चर देख लेए तो एंब्रियो दो polar nuclei वह आपस्ट फ्यूज कर देया थे फॉर्म करदेया स्टेंडरी नुपलियाज एंगे त्यान रखना आया तोसे कि क दोन्यों polar nuclei नुपलेर स्टिग्मा दे अंथे स्टिग्मा कर्फेस ते जाइल, ओवरी चैंबर, ओवयूल्, दे विच एहे पॉलन ट्यूब जढिया, एंटर कर जन दिया। ते एस एंट्री दे, पॉलन ट्यूब रीचेस तू ओव्यूल या एंब्रियो साग थू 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 मैथट्स, एक जदो पॉलन ट्यूब एंटर कर दिया थू माइक्रोपाइल, दाट कंडिशन या दाट प्रोसेस इस कॉल्ड एस पोरोगेमी, हुन माइक्रोपाइल दे एक पॉजिट साइड ते अथे चालेजा हुंदाया, जो माइक्रोपाइल अथे या ता चालेजा इत्दर हुएगा, अगर माइक्रोपाइल आट ता चालेजा नीचे होएगा, यह डिपैंड करूगा, अगर पोलन ट्यूब एंटर कर दिया थू चा ले जा, आ देख मादे छालेज आया चालेज आझाटिण था दो नां चालेज हो गया ते अगर पौलन ट्यूब एंटर करोगी तोटे आपपसी शेव्रαज के जुऌलस तोटे प्रजंट दिख्केल आए गोरे फ 2000 फंटración मेंटे अगर ओως प्रते था पे करेगी फोलन तो एनुकेंदे मीश होगे मीं हुन फाइनली जड़ी पोलन ट्यूब या ओंब्रियो साग तक रीच कर दिया थ्रू माइक्रोपाइलर एंड या आप उपपर भी देख्या कॉमन जड़ा माइक्रोपाइलर एंड ता जे असी पोलन ट्यूब दी गल करिये ता पोलन ट्यूब आजड़ा पोलन जर्मिनेट होके एड़ी बड़ी ट्यूब फॉर्म कितती है पोलन ट्यूब एक क्यारीज कर दिया दो मेल गयमेट्स मेल नुकलिया भी आसी है नू कनने है ता देस कंडिशन इस नोन है साइफोनो गयमे ता ए वेरी वेरी इंपोर्टन्ट है कि साइफोनो हुआ वों पिट्योफ कि आसी एंब्यो साइग कराने आ ने माम संते वाडिय इनों आजड़ा मां कयालो पोलन ट्यूब टि रिच conserve आंपरियो और ने मात्यूब करकां दिया रीज्स मेल चाहिए ञारे टम पोलं ट्यूब के पैनिट्रेट के दिया है इन्टव सिनर्जिट् उत्थे जाके एस सिनर्जीट देवेच जड़ा वाटरी माटीरियल प्राजन्ट हुन्दा है थे ओनू एब्जॉब कर दिया जिद्ध ही वाटरी माटीरियल नू एहे अब्जॉब करूगी एदी जड़ी टिप प्या पोलन ट्यूब दियो बर्स्ट कर जन्दिया हुन आप्पा पडएया की पोलन ट्यूब देवेच मेल नूकलिया प्राजन्ट हुन्द हुंदे आось हुँन एजड़ा पोलन ट्यूब क्वाईया वु कित्थे मूव कर जन्दिया synergids देविच ता synergids देविच आ देख़े थो बस्ट होई हुन ए जड़े न्यूकलिया या किते मूव कर जणे या इस synergids देविच एथे ते हुन synergids चैसी process था पड़ी चुक्के है के synergids चैकी हुना या जड़ा एक male nuclei या haploid male nuclei या male gamete it will fuse with egg cell embryos sex की present हुन्दा egg cell या female gamete भी कैसा देया सौक्खा बना लगी ता एनू असी कैदन नेया sin gamete ठीक है fusion of one male gamete और one male nuclei विद egg cell या female gamete या common process या रोज तो सी पड़ देया या plus one plus two च भी पड़े हो ना एनू अपपा कैदन है sin gamete sin gamete अलग गया साइफन हो गया मिया सी उपपर पड़े आया हुन जेड़ा बेटा second male nuclei या ठीक है second male nuclei या इट विल फ्यूज वेद this secondary nucleus हुन ये secondary nucleus की में बनेया कि जेड़े अपपा देख्या से अंब्रियो साइक दो पोलर नुक्लिया है सिगे ये दो पोलर नुक्लिया आप पस फ्यूज होके secondary nucleus फॉर्म कर देया ते जेड़ा second male nuclei या ओहो ए secondary nucleus नाल फ्यूज हो जनता है तो इनो असी करनेया triple fusion हुने पिटा triple fusion क्यों हुए या क्योंकि एक ता male nuclei है गई या प्लस एक आप ओलर नुक्लिया एक आप ओलर नुक्लिया आप secondary या तै वान टू थ्री ता करके इनो triple fusion करन देया और दो बार fertilization होया that's why it is known as double fertilization ता सिन गैमी दे वेच फ्यूजन हुनदा वन मेल नुक्लिया विद एक जल उत तो की बढ़ना या जाइगोट हुन जाइगोट की होएगा डिपलोईड होएगा 2N ते जाइगोट तो बढ़ना एंब्रियो एंब्रियो भी जेड़ा या वहोट डिपलोईड हुनदा या 2N ट्रिपल फ्यूजन की या मेल गया मेट प्लस सेकिंडरी नुक्लियस ते एत तो की बढ़ना या 3N प्राइमरी एंडोस्पाम नुक्लियस ठीक है एक मेल गया मेट ते दो पोलन नुक्लिया या प्राइमरी एंडोस्पाम नुक्लियस एट विल भी 3N ठीक हून प्राइमरी एंडोस्पाम नुक्लियस जेड़ा या एंडो स्पर्म बन गया या हुन बेटा एदे वेच जे असी टोटल देखिए ए मैं जड़ी आवली जस्ट इक व्यासी थानों दस्याया कि एस पूरे प्रोसेस जे असी सेल दी गल करिये तो तिन सेल ते पंज नियुकलियाई जड़े हो फ्यूज हुन दे दो पोलर नियुकल जड़े हो गें ठीक है ते एस तरह यह है पंज जड़े नियुकलियाई फ्यूज होनगे और सेल जड़े हो तिन ए मतलब जस्ट वैसे कोई खास ओ नहीं है कि कैलकुलेशन नहीं है कि कोई सिन गैमी और ट्रिपल फ्यूजन जड़े या यह जड़े दो इंपोर्टेंट इन अंज्योज्पर्म्स फलार्स एंज्योज्पर्मिक फ्लारिंग प्लांट न डबल जबीट जिमनोजपरम् टरीडोफाइट्स ते कोई थन नहीं देख्या ग्या है किरा का या डबल फैलज़ेशन वह गणाद बट ऐथे दे विच डबल फैलज़ेशन इबेच ज्रफ फ्यूजन जडिया ओहों देखी जन दिया को हुन जे ऐसी गाल करिया सिगनिफिकेंस ओफ डबल फर्टिलाजेशन ता एहे एक स्टिमुलास दिन दिया प्लांट्स नो due to which ovary develops into fruits and ovules develop into seed एहे री स्टोर करके रख दिया deployed condition by the fusion of haploid male and female gametes एता कॉमन हिया इत रिजल्स इन दा फॉमेशन ओफ दिपलोइट जाइगोट भी सन नो पताया विच डवलप्स इंटो अंब्रियो गिवराइस तो अन्यू प्लांट फिर जड़ा इत रिजल्स इन दा फॉमेशन प्रिम्री अंडोस्पर्म इन प्लांट सेब बैटर चांसेस अफ सर्वाइबल ता ए पढ़ लेओ बहुत इजी या नहीं समझाया था दोबारा पुछ लेओ तिल देन गुडबाय बिटा